नमस्कार, स्वागत है आपका SPN9news में। मैं हूं आपके साथ श्रुति। शाहीन बाग का प्रदर्शन लगभग एक महीने से ऊपर हो चुके हैं और वो प्रदर्शन जो है थमने का नाम नहीं ले रहा है। और इसी बीच शाहीन बाग के प्रदर्शन के दौरान ही चार महीने के बच्चे की मौत हो गई और इसी पर सुप्रीम कोर्ट ने स्वतः संज्ञान लेकर सुनवाई की। जी हां, बता दें आपको कि CJI S A Bobde, justice B R Gavai और जस्टिस सूर्यकांत की पीठ ने इस मामले की सुनवाई की। सुप्रीम कोर्ट के पीठ ने इस मामले की सुनवाई के सुनवाई करते हुए सख्त टिप्पणी की और पूछा कि आखिर चार महीने का बच्चा वहां करने क्या गया था, क्योंकि अगर आप प्रदर्शन में हैं, विरोध प्रदर्शन चल रहा है शाहीन बाग में, जिस तरह से विरोध प्रदर्शन देखने को मिला है, वहां पर महिलाएं विरोध प्रदर्शन कर रही हैं और ऐसे में चार महीने का बच्चा वहां करने क्या गया था। ये अगर बात करें विरोध प्रदर्शन को लेकर तो जिस तरह से विरोध प्रदर्शन सामने आ रहे हैं और जिस तरह से बच्चे की मौत का, अ, मौत की घटना भी सामने आई थी, उसी को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई करते हुए सख्त टिप्पणी कर ये पूछा है कि आखिर चार महीने का बच्चा वहां प्रदर्शन के लिए वहां क-, अ, करने क्या गया था प्रदर्शन स्थल में। बता दें आपको कि छात्रा ने प-, बता दें कि बहादुर पुरस्कार से अलंकृत छात्रा ने, अ, चिट्ठी पर, अ, सुप्रीम कोर्ट ने स्वतः संज्ञान लिया। जी हाँ, उस चिट्ठी में जिस तरह से, अ, लिखा गया था कि, अ, जो है प्रदर्शन के लिए बच्चों को ना ले जाया जाए, बच्चों, अ, बच्चों ये जो है बच्चों पर अत्याचार होगा, क्योंकि अगर आप शाहीन बाग के प्रदर्शन, अ, में हैं शामिल तो वहाँ पर अगर बच्चे को ले जाते हैं तो वहाँ पर नुकसान हो सकता है, हानि पहुँच सकती है। और ऐसे में, अ, जो सुप्रीम कोर्ट है उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के जजों की पीठ ने सुनवाई करते हुए पूछा कि आखिर चार महीने का ये बच्चा वहां पर करने क्या गया था। इस पर जो है, अ, महिलाओं ने भी, अ, बातें अपनी कही है। उन्होंने कहा है कि, अ, पक्ष को रखने की मांग की। उन्होंने कहा कि उनके बच्चे स्कूल में पाकिस्तानी का, अ, बच्चों को स्कूल में पाकिस्तान कहा जाता है। इस पर सीजेआई जस्टिस बोबड़े ने कहा कि किसी बच्चे को स्कूल में पाकिस्तानी कहा गया ये कोर्ट के समक्ष विषय नहीं है। कोर्ट ने इस मामले में केंद्र और दिल्ली सरकार को नोटिस जारी किया है। लेकिन सवाल तो तब भी है, क्योंकि अगर, अ, बात करें यहाँ पर स्कूल की तो स्कूल जो है बाद में प-, अभी वो चार महीने का बच्चा था और उसे विरोध प्रदर्शन में ले जाया गया और वहाँ पर, अ, जो है, उ-, वहाँ पर उसका देहांत हुआ। जिस तरह से उसको लेकर सवाल तो उठते ही हैं कि आखिर चार महीने का बच्चा वहाँ पे क्या करने गया था।
जहां अगर बात करें शाहीन बाग में प्रदर्शन को लेकर तो ये प्रदर्शन जो है थमने का नाम नहीं ले रहा है। वहीं अगर जिस तरह से बच्चे की जो है जान गई है उस पर भी सवाल उठते हैं, प्रशासन पर भी सवाल उठता है यहाँ पर कि किस तरह से यहाँ पर जो है सुरक्षा में इतनी ढीली दी जा रही है, क्योंकि यहाँ पर जो है बच्चे देश के भविष्य होते हैं और ऐसे में जिस तरह से यहाँ ये जो मामला सामने आया है और इस पर बता दें आपको कि छात्रा ने जिस तरह से चिट्ठी लिखकर ये बात जो है कही थी, स्वतः संज्ञान लिया गया इसमें सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। वहीं छात्रा ने पत्र में याचिका की है, याचिका में कहा गया है कि इस तरह के धरने प्रदर्शन में बच्चों को शामिल ना किया जाए, इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट गाइडलाइन बनाए। कहा गया कि इस तरह धरने में आदि में बच्चों को ले जाना उन पर अत्याचार है। छात्रा ने बच्चे की मौत के मामले में जांच की मांग की है। अब आपको इसमें क्या कहना है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं। बाकी तमाम जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। हम नमस्कार।